नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकर्ष भागय फल में और मैं आपके साथ खुश्बूख 20 फरवरी को सुमवती अमवस्या है, पालगुन महा की अमवस्या सुमवार को है, इसलिए वे सुमवती अमवस्या है सोम्वती आमवस्या के दिन परेग और शिव योग बने हैं, परेग और योग शत्रू को परास्त करने और शिव योग साधना के लिए उत्तम होता है और एक योग के स्वामी शनी देव हैं शिव योग ध्यान और समाधी के लिए महत्पूर माना जाता है इस विशे पर हमें विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं जोतिश परिशत एवं शोद संस्थान अध्यक्ष जोतिश अचारे पंडित प्रशोतम गौड़ जी आचारे जी स्वागत्य आपका हमारी खास पेश्कश्में अगर आपके मन में कोई भी शंका है तो आप हमारे साथ जुड़ कर पंडित जी से अपनी समस्या का हल जान सकते हैं हमारा नंबर आपकी टीवी स्क्रिन पर आपको फ्लाश कर रहे हैं नंबर है 0127153787 और दूसरा नंबर है 0127153826 नंबर पर आप कॉल करके आप अपनी समस्या का निवारन जान सकते हैं कोई भी मन में आश्रंका हो इन नंबर पर कॉल करिए और इसके साथ जब आप कॉल करें तो आप अपना जनवस्थली और अपने सवाल को तुरण पूछे ताकि आपके साथ और दूसरे कॉलर्स को भी मौका मिल सके पंडेची आपके पास आऊंगे आज के दिन के महतों के बारे में जाना चाहेंगे सबसे पहले कर देके आज का दिन ये अमा चाहिए कल उदहे अपनी आसरे घी सोन्तिवा अमाकर गये और जब्साद्नर के दृष्वे प्रएंश को परास करने का योग बन रहा है जिसे शीव योग कहते हैं शीव योग जब बनता है इस योग में साधना जो करते हैं साधना वाले लोगों के लिए तो बहुत ही कारगर होता है सुमुतियमावशा इस पार 20 फर्वरी यानि सोमनार के दिन रहेगी इसमें परिक योग और सिव योग बन रहा है सुमतिय मावशा के दिन जब फालगुन मास की सुमतिय मावशा इसमें दान, पुन्य और पूजा पाट की बहुत बड़ी मानता है आज रविवार है और चौदस है चौदस को रिक्ता थिती बोलते हैं इसलिए कोई विश्व बमंगल कारिये को शुरूप नहीं देते हैं सुमतिय मावशा का जो हम देख पा रहे हैं परिक योग जो बन रहा है ये दुस्मनों को परास्त करता है ये भी आपको बता दें कि ये जो परिक योग है ये कैसे बनता है इस योग के स्वामी जब सनी होते हैं तो फिर इस योग में दुस्मनों के खिलाब किये कारिये विज़यी प्राप्त करने वाले बन जाते हैं शुव योग जब बनता है तो उसमें आप भक्ती साधना जो करते हैं उसमें आपको सपलता मिलती है और स्वमतिय मावश्य स्वमार के दिन जबा मावश्या उदेवयापनी होती थी तो फिर वो आप मावश्य होती है सिव योग में समाधी के लिए बहुत ही शुब माना गया जाता रहा है सिव एक दर्शन है सिव एक दर्शन है इसके अनेक अनेक रूप में आदी अनादी अंत नहीं है सिव एक शक्ती का नाम है सिव एक संगाहर करता है सिव एक भूले बाबा भी है लेकिन सिव तांड़ों भी करते है और सिव विनास भी करते है इसलिए ये सिव योग का जो है बड़ा महतो होता है सिव ये कह सकते हैं कि सिव योग में साधना की भी बड़ी शुब मान जाती है सुमती मौशा के दिन अमरत सरवत्तम मूरत रहेगा अमरत विला 6 बच के 56 मिट से सुबह 8 बच के 22 मिट तक रहेगी इस मौरत में इस्तनानादी, दानपण्यादी, गंगा, सरोवर, तीर्थ या फिर गलताजी में इस्तनान करना शुब होता है देखिए हमारा प्रयास रहता है कि कोई भी पर्व से एक दिन पहले हम आपको अपडेट दें ताकि उस पर्व का सुबह आप होते ही अपना लाब लें इसलिए आपको बतला रहे हैं कि कल भ्रह्म मूरत से ही लोग इस्तनानादी करेंगे, वह दानपण की प्रकडिया रहेगी, अपने पित्रों का इस्तनानादी होता है ये भी करेंगे और ये ब्रहम मूरत सुबह 5 बच के 14 मिनिट से और 6 बच के 5 मिनिट तक रहेगा इस दौरान परतेक को शुप की वेकारिये आपको लाब देने वाले रहेंगे आपको बहुत मंगल शुप कामना है शबी दर्जकौन को बहुत मंगल शुप कामना है जे तो शली ओमेदze करते हैं कि आपको Somina Vati Aumavasya पर क्या करना है ख्या करना हो नहीं करना ही यह तमाम उसे पंडिजी से सवाल करके उसका जवाब लेके उसे दूर करें हाँ अजी आप अपने नाम बताएं और जेनर श्तरीप जाएं मेरा नाम काजिखान जी आचिकर राइस्टान नस्वांगरी से बोड़ रहा हूं हाँ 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 इस अपना स्वाई से आप ठीक है अप बड़ी आया है बस्टे के बारे पूछना जी कि को अन जी हाँ है हलो हाँ है जनाब इनका नाम बताएं उनका डेट वर्द बताएं समय बताएं और शेर बताई ए जनुमस्तान है जिलाफिकर मेशना राइस्टान बच्चे का नाम है फ्लेट फीज चरी जनुम की जैश है जी शोहा परोडी निची शो शटान में कि ठीक है हाँ तो इसके विलां के बारे में पुछ नाज है पनी जी कि देखिए हमारे आप प्रोग्राम में पहले भी जुड़े हैं आपको पहले भी हमने बतलाया था व्यापारादी के लिए बताया था घरादी के कारियों को अच्छे से सुचार रूफ से चलाने के इस्तत बताना चाहूंगा कि आपके बेटे का जो विहाओ का संयोंग की बात करते हैं तो 2023 में यह संयोंग बनेगा और उसके बाद 2023 में अवश्च विहाओ होना तह है और हमारे सभी दर्शकों बताना चाहेंगे का हमारे इस चैनल में इस भागिपल कारकरम में चाहे कोई भी धरम जाती का हो सब लोग जुड़ते हैं सब अपना विश्वास रखते हैं सब सरदा रखते हैं और सब को यह प्रोग्राम बहुत पसंद आता है इसे सब लोग जुड़ते हैं यहां तक कि कई लोग तो गाडियों के मोरत प्रवेश गरह प्रवेश आदी भी पूछ लेते हैं भागपल कारक्रम में सभी लोगों के उज्वल भविश को ध्यान में रखते हुए पूर्ण समर्थ थन के साथ में हम प्रयास करते हैं कि अच्छे से अच्छा आपका हम दर्शन करा सकें और अच्छे सचे आपको बता सकें यही हमारा उदेश है भागपल कारक्रम को इसमे तो शंका थी वो दूर हुई होगी अगले कॉलर जो हमाइसा जुड़ रहे हैं जो भी मन में शंका है उसे दूर करिए आप अपना नाम बताए जनम स्थिली बताए और इसी के साथ आप अपने मन के जो भी सवाल है वो पंडिजी से पूछिए प्रणाम अचारी जी प्रणाम क्रुष्मान मेरा नाम बेद प्रकास है 6 से तंबर 1969 मेंदीपुर बाला जी का जनम है वार्थी साले गारे बजी घा काम दंदे सब रुके पढ़ें प्रणी जी क्या जानना चाहत था काम दंदे रुके पढ़ें पैसे से बहुत तंगो देखे वेद प्रकाजी आपने सिंग लगन में जम लिया है शुकर की महादशा है भुत का अंतर है मंगल का प्रतंतर है और आपको बता दें कि शुकर आपका जो देख पा रहे हैं शुकर आपका सस्तम भाव में बैठा हुआ है ये शुकर आपके इस्तती बहुत ज़्यादा तरत्य भाव का और दस्तम भाव का स्वामी हो रहा है अशुव इस्तती बनाता है और अन्कूल फल नहीं मिलने देता आप अपने व्यक्तिगत निर्मान के लिए निरंतर संगर्ष करने के बाद भी सपलता की स्रडियों को नहीं चुपा रहे हैं ऐसे में आपको डनने के कोई आउश्यत्ता नहीं आप कृपा करके प्रति दिन साथ पाठ हनमान चारिशा का करें और यदि बन सके तो रामरक्षा इस्तरोत भी पढ़ें और नियमित रूफ से एक मुठी अनाज आपक्षियों को डालना सुरू कर दें संध्या के समय कोई भी मंदिर सिवाले ऐसी और अनमान मंदिर वहां दीपक प्रजवलित करें दीपक जलाने का कारिये भी सुरू करें यह आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा आप यह कीजिए और शाफ को लाब होगा और आपको बहुत मंगल शुपकम नहीं मेहंदीपूर बाला जी से दिस्तान है वह जाकर कि माता ठीकिए शनिवार मंगल को जाईए और प्रणाम करिए उनके चरणों में डंडवत करते हैं को अपनी हर्जी लगाए और शाफ को लाब होगा अगले कॉलर जो मैसा जुड़ रहे हैं जो भी मन में सवाल है वो अपने सवाला पड़ीजी से करिये हैं अच्छी स्वेंदर कुमार बोल रहा हूं में सुजानगर सेंग अच्छी आपकी तरणों मेरा सर्फत नमस्कार है स्री राम देराम मेरे राम किजया हो अच्छी आज जुलाई निसो चोपन सुगत है और जनमिस्तान रतंगर है आज तोड़ प्रक्षन ग्यान चे सुनना आप कहीं भूल मत करो देखो एक सामने समिश्या है कि कुई दिल्ली की जोती से है वो मेरे बेटे की भूल की सहली है मेरे पहले किचन थी गर पे अंदर मेरे उसको पुजा दर बना लिया था तो वो के उसमें इतना बड़ा पुजा दर नहीं होता है और उसमें इतने किताबे पुजा की नहीं रधते हैं और बेरे पास मेरे रामायन, बहगुत कीताद सब पढ़िए ये अकंड जोतीों की क्योंकि मैं शांतिक उजाधरम से जूड़ा वहाँ तो यह बताएं कि उसमें पुजापात करना सही है या नहीं अगर के आंगर्म के बीच में हो वो तर्प अगनी कॉन और इसान कॉन के बीच में है तो यह क्या बनाता है यह नहीं होनाता है इसके बारे में जानना साथ कूं कि देखिए आपने यह प्रजंग बहुत अच्छा किया है मैं समस्ताओं कि समस्त हमारे दर्शकों के लिए बहुत कल्यान कारी साबित होने वाला है आपको बता दें कि पूजा करने की जगह चाय वो कितनी भी बड़ी हो कहीं किसी भी तरह से कोई नुक्सान नहीं देती है और रहा सवाल ये कि कि किसी भेंन ने क्या कह दिया या किसी अस्ट्रोजन ने क्या कह दिया इस पर मैं नहीं जाने वाला मैं क्यों इतनी बात करूंगा कि आप पूजा घर, मंदिर बड़ा बनाए, छोटा बनाए, बड़े घरों में जिनके पास बड़ी जगह है वो भगवान तो एक निराकार है उनका कोई आकार ही नहीं है अब आप पुष्टक जहां रखते हैं वह तुमारा तीरत होता है पुष्टक चाहिए एक रखें सो रखें पांसो रखें अजार रखें या तो फिर इसका मतलब यह वाग लाइब्रेली में पुष्टक एक ही होनी च इस थास बात है कि पुष्टक जितनी होंगी वही तो तीरत बनता है कल कोई कि जाव एक संथ कोई बढ़े जिस जब्धा नें है । जितने ज्यादा होंगे उतना ही वह उसकार्य के प्रतीक होते हैं वह शक्ति-वान मन जाता है कारी एक मालों डॉक्टर सका काम है वहां च तो यह कोई बात नहीं है, आप बिल्कुल चिंदा ना करें, और किसी ने कहा है, उसका भी स्वागत है, हम उसके बारे में क्यों अपना समय जाया करें, लेकिन बहुत इसपस्त है, कि इसके लिए आप डरिये मत, कोई डरने के आवशक्ता नहीं है, और करपा करके इतना ज़र मैं आपको बता दूँ कि जब पुस्तके जहां रखते हैं, आप पुस्तकों के बीच कोई भी गंदगी ना करें, जूते चपर पहन के ना जाये, और भगवान के मंदिर में दूरी कोल देते हैं, और उनकी धूप अगरवती दीपक रोज दिखाएं, क्योंकि धूप दीप अगरवती करना जरूरी होता है, खाली राके रखने से पुस्तकों का पाप लगता है, उनकी रोज पुझा आर्शित करें, क्योंकि सब भगवान उसमें बैठे वे हैं, उनका महतुवी उनमें वर्नन किया गया है, इसने बेलकुल नहीं डरने की आपशक्ता है, आप तो हर प्रसंता के साथ स्वात धह करें, और अपनी आने वारी प्रीडी को भी आप तियार कर रहे हैं, बात मनों कामना आपकी पून हो, और शांति कुंज हरिद्वार यानि गायत्री पीड जो है, वहां से कौन नहीं जुड़ा है, हम भी जुड़े हैं, वहां देखिए आप स्वात धह किजिए, स्वात धह कराईए, आपको बहुत मंगल शुकाम नहीं हैं आपके लिए, अगले कॉलर जो हमारे साथ जुड़ेंगे, वह अपना नाम बताएं, अपनी जन्नम स्थली और इसी के साथ अपने मन में जो भी सवाल हैं, वह पंडीजी से पूछ कर, उसका निवारन आपको ज़रूर मिलेगा, पूछे, जो कॉलर जुड़ रहे हैं, वह अपना नाम बताएं, जी आपके आवाज नहीं मिल रही है, पंडीजी मिछे लगता है कि आप कॉलर की आवाज नहीं मिल रही है, ऐसे में आप हम राशियों के और रोक कर लेंगे, तो सबसे मेश राशी के बारे में जाना चाहूंगे, आए सबसे प्रतम मेश राशी के बारे में बात करते हैं, आज का दिन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है, आकस्मिक धनलाब के सहींग बने हुए हैं, पुराने निवेश, पुराने दोस्तों या संबंदों से आज आपको ल आपा आज होने वाला है, नौकरी में स्तती बहुत अच्छी नहीं रहेगी, गर परिवार की भी समश्चा आज रहने वाली है, साजेदारी से बिजनिस में बड़ा फायदे मिलने के योग बने वे हैं, हलके विश्यों की पढ़ाई में मन लगेगा, चात्रों को आज अच् रहने वाली है, परिवार का माहुल आज शुक में रहने वाला है, इस प्रकार से आज मेश रासी का यह है, और अब बात करते हैं वराश्यम रासी वाले लोगों के लिए, वराश्यम रासी वाले लोगों को आज दिन सुखद रहेगा, कठिन परिश्यम के सभी कारियों में आज आज आपको सपलता मिलती दिखाई दिती है, आज आचानक कहीं से लाव हो सकता है, व्यावसाय में सोच समझ करके लिए गए फैसले निने लावदायक रहेंगे, और योजनाय भी सफल होंगे, धार्मिक आईजनों में भाग आज आप ले सकते हैं, कारोबार या दफ्तर से जुड़े काम को लेकर यात्रा पर आज चरूर जा सकते हैं, शेयत का ध्यान रखें, अधिक परिश्रम से जुड़े काम को लेकर यात्रपर आज आप चाह सकते हैं, अधिक इसका असर रिस्तों पर आज पढ़ सकता है, दोस्तों की अंदेखी आज ना करें तो ठीक रहेगा, और अब आई हम बात कर रहे हैं मिथुन रासी वाले लोगों के लिए, आज का दिन मिला जुला रहने वाला है, धनलाब के योग बने में कार भार के अधिकता रहेगी, लेकिन कड़ी मेहनत से कारियों में सफलता आज मिलती है, यात्राएं आज आपको बहुत लाब देंगी, अनावशक खर्च आज आपके बढ़ सकते हैं, जिससे आर प्राप्त होगा, नमीन वस्ता अभूशन की प्राप्ती हो सकती है, दूसरों के काम में धखल ना दे, परशानी में आज आप पढ़ सकते हैं, दोड़ धूप करने से ठकान महसुस होगी, परिवार में कले भी आज रह सकता है, और अब बात करे हैं करकरासी वाले सभी जैसे करम करेंगे वैसा ही फल प्राप्त होने वाला है, कारचेत्र और विजनिस में अचानक आज आपको फाइदा रह सकता है, लेकिन सोच विचार कर निढ़ने लेने की आज आवश्यक्ता है, कुछ मामलों को लेकर मन में भ्रम और एन श्रितता का माहोर रहेगा, यात्रा सपर रहेगी, पार्टी में पिपनिक का आनन मिलेगा, विद्यार्थियों के लिए आज समय अच्छा है, शेहत को लेकर परिशान होना पड़ सकता है, और अब बात कर रहे हैं सिंग रासी वाले लोगों के लिए, आज का दिन सुफलदाई रहेगा, कारुबार में आर्थिक लाब के अफसर मिलेंगे, रुकावा धन वापस आएगा, नौकरी में तरकी मिल सकती है, अपनी काबलियत से कटनाहियों से बाहर निकल सकेंगे, कारिशली में शुधार होगा, व्यापार में पुरानी निविशों से लाब प्राप्त होगा, खर्चों पर नियंत मता देगा, मांसिक और सारिक ठकान आज रह सकती है, अब बात कर रहे हैं कन्या रासी वाले लोगों के लिए, आज का दिन मिला जुला रहेगा, आचानक धनलाब के योग बन रहे हैं, कारोबार में बड़ों का सयोग आज प्राप्त होगा, काम के नए अफसर प्राप्त हो यात्रा का योग भी आज बन सकता है, नई योज नहें लाब देंगी, जल्दी बाजी में लिए गए निर्ण नुकसान करा सकते हैं, परिवार में विवाद होने की समावना दिखाई दिती है, परिजनों से भहस भी हो सकती है, इस्टुडेंट को महरत जादा करनी पढ़ स सकती है, मौसमी मिमारियां आज रह सकती है, इसलिए खान पान का विशिर्ट जान रखें, और आई हम बात कर रहे हैं तुलारासी वाले लोगों के लिए, आज का दिन मद्यम रहेगा, कार्चित्र में थूड़ा परिशान होना पड़ सकता है, व्यावसाय में दूसरों पर अंध्र भड़ता नुक्सान पहुंचा सकती है, इसे कठीन परिश्रम से श्वम अपने कारियों को निप्टाए, सहयोग योग से मदद ले सकते हैं, निवेश का कारुभार आज लाब दैक रहेगा, संपती के कारियों लाब देंगे, इस्टुरेंस के लिए समय बहुत और बात कर रहे हैं वराष्यक रासी वाले लोगों के लिए, आज का दिन मिला जोना रहेगा, कारुभार मद्दम रहेगा, सेर बाजार से लाब मिलने की सबहुना रहेगी, मेनत से कारियों में सबलता मिलेगी, नया निवेश करने से बचें, पुरान निवेश से लाब मिल आधिकारियों के लिए दिन बहुत अच्छा है अपनी मेहनत पर भरोशा रखें कारोबार विस्तार के नई यूजना बना सकते हैं आधिकारियों से स्यूग आज प्राप्त होगा नई व्याब पर एक संबन्द आज आपके बनेंगे निवेश से बचे स्टुडेंट को मेहनत कि मव्यूद प्रणाम मिलेंगे और आई हम बात कर रहे हैं मकर रासी वाले लोगों के लिए आज का दिन आपका सामान्य रहेगा नौकरी और बिजनिस में अचानक बड़े फैसले आज आपको लेने पड़ेंगे प्रॉपर्टी में निवेश लाबदायक रहेगा व्याफ कि हम बात कर रहे हैं कुम रासी वाले लोहों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं दिया धन वापस मिल सकता है निवेश अच्छा लाब होगा परिस्तरम से किये कारी सफल रहेंगे सामाजी कारियों में थोड़ी नासाज हो सकती है बोल चाल सभाव और चर्चड़ा पर काबू रखेंगे कारिस्तल पर विवाद की स्थी थोड़ी बन सकती है और अब आई हम बात कर रहे हैं मीन रासी वाले लोहों के आज का दिन आपका समान्य रहने वाला है आचानक धनलाब की योग बनेंग कारोबार अच्छा चलेगा व्यापरिक यत्राएं लाबदाएक रहेंगी समाज में आज आपकी प्रतिष्टा बढ़ेगी नौकरी से लाब होगा नई उजनाय लाब देंगी अपनी तबियत का विशिश द्यान रखें इस प्रकार से आज है हमारा रासी फल पंडे जी आपका बहुत-बहुत आभाग कि आपने तमाम जो दर्शक हैं उनके कॉल को सुना उनकी समसाओं का समधान किया और इसी वे साथ राश्यों के बारे में जानकारी दी जी शुप्रभाज शुबाशिश मेरी राम की जय हो राजा राम की जय हो हमारी खास पेशकर्ष भाग्य फल में फिलाल मिरसाथ इतना ही देश-कृदेश की तमाम आम खबरों के लिए आप देखते रहिए जी राजस्थार नमस्कार